हेलो गैस कैसे हैं आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गैस कि टेक्नो स्पार्क गो फोन में आप लोग इंकमिंग कॉल फ्लाशलाइट को कैसे बंद कर सकते हो अगर आपके पास एक टेक्नो स्पार्क go phone है और इस phone में आपको incoming call flashlight को बंद कर देना है मतलब इस phone में जो है जब भी आपके phone में call आ रहा है तो call आने पर आपका जो यह flashlight है back side में जो camera flashlight है वो blink हो रहा है तो आपको जो है यह problem कैसे solve करेंगे अगर आपको भी कुछ इस तरीके का problem देखने को मिल रहेगा आपको जो flashlight है वो बार-बार blink हो जा रहा है आपको जो बहुत ही दिक्कत हो रहा है इसके वज़े से तो कैसे आप लोग जो है इस incoming call flashlight problem को solve कर सकते हो गाइस तो कि आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को लास्त तक देखिए जिससे आप लोग call करते हो ओपन करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं इस उपर की तरप आपको एक settings का option देखने को मिलेगा तो इस settings के option पर क्लिक करेंगे क्लिक करते ही आपको यहाँ पर जो पहला वाला option मिलेगा गाइस flash for calls का देख सकते नीचे लिखा हुआ है flash will alert continuously when lock जब भी आपका phone lock होगा call आएगा तो आपका जो यह camera flashlight है वो blink होने लगेगा तो इसको अगर बंद कर देना है तो यहाँ पर simply इस पर क्लिक करेंगे तो यह बंद हो जाएगा देख सकते हैं बहुत easy है सिर्फ इसको क् आप लोग अपने techno spark go phone में incoming call flashlight को बंद कर सकते हो तो कैसा लगा आप लोगो कोई वीडियो अगर वीडियो पसान आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजिए मिलते हैं कर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई